सभी को नमस्कार। एस्ट्रोजन आप सबका अभिनंदन करता है। हमें ये बताते हुए अपार प्रसन्नता और गर्व है कि अब एस्ट्रोजन एक अनोखे और श्रेष्ठ ऑनलाइन मंच एनी टाइम लर्निंग यानी कि एटीएल लेकर आया है, जिससे कि आप ऐसे कठिन समय में भी बिना किसी रुकावट के शिक्षा की प्रक्रिया जारी रख सकेंगे। एस्ट्रोजन एटीएल अति उत्तम और बेहतरीन संसाधनों से भरपूर है, जो ऑनलाइन शिक्षण एवं प्रभावशाली अधिगम के लिए उपयोग होगा। इसके लिए आपको एक डिवाइस जैसे डेस्कटॉप या लैपटॉप या टैबलेट या स्मार्टफोन की ज़रूरत होगी, जिसमें इंटरनेट की सुविधा भी उपलब्ध हो। सबसे प्रथम आप अपने डिवाइस पर वेब ब्राउज़र ओपन कर लें। यदि आपके डिवाइस के समक्ष ब्राउज़र उपलब्ध ना हो तो आप गूगल क्रोम को अपने कंप्यूटर या स्मार्टफोन या टैबलेट पर स्थापित कर सकते हैं। अपने स्मार्टफोन या टैबलेट पर गूगल क्रोम को इंस्टॉल या स्थापित करने के लिए गूगल प्ले स्टोर ऐप को क्लिक करके खोल लें। सर्च बार में गूगल क्रोम टाइप करें। इसके पश्चात इंस्टॉल बटन पर टैप करें। मैंने पहले ही गूगल क्रोम की स्थापना कर ली है, अतः मैं ओपन बटन देख पा रही हूँ, अर्थात अधिष्ठापन के बाद ओपन पर हमें क्लिक करना है। एस्ट्रोजन एटीएल में प्रवेश करने की आगामी प्रक्रिया डेस्कटॉप कंप्यूटर या लैपटॉप या टैबलेट या स्मार्टफोन में एक ही प्रकार है। अब गूगल क्रोम के एड्रेस बार में www.astragen.org type करें और अपने कीपैड पर गो बटन दबाएं। आपको एस्ट्रोजन एटीएल का स्क्रीन इस प्रकार दिखेगा। अब एड्रेस बार के दाहिनी ओर दिख रहे थ्री डॉट वर्टिकल लाइन पर क्लिक करें एवं add to home screen option का चयन करें। जैसे कि आप देख सकते हैं, एस्ट्रोजन एटीएल का आइकॉन आपके डिवाइस के स्क्रीन पर जुड़ गया है। एक बार इस आइकॉन को टैप करें और आपके विद्यालय प्रबंधन द्वारा दिए गए अपने लॉगिन की संबंधित जानकारी यानी कि यूज़र आईडी एवं पासवर्ड दिख रहे खाली बॉक्सेस में टाइप करें। इसके पश्चात रिमेंबर यूज़र नेम ऑप्शन को टिक करें और फिर लॉगिन बटन पर टैप करें। आपके प्रथम प्रवेश पर आपको अपना पासवर्ड बदलने की प्रक्रिया पूरी करनी होगी। पहले बॉक्स में अपना वर्तमान पासवर्ड टाइप करें। इसके पश्चात दूसरे बॉक्स में अपना नया पासवर्ड टाइप करें। कृपया एक सरल एवं स्मरण करने योग्य पासवर्ड ही एंटर करें, जिसमें एक अपर केस लेटर, एक लोअर केस लेटर, एक डिजिट और एक स्पेशल कैरेक्टर जैसे कि hash, at the rate, hyphen ज़रूर मौजूद हो। इसके बाद सेव चेंजेस पे क्लिक करें।
उसके बाद कंटिन्यू पर टैप करें। अब आपके यूज़र नेम यानी कि प्रयोक्ता नाम के तुरंत बाद दिख रहे ड्रॉप डाउन लिस्ट पे क्लिक करें और प्रोफाइल ऑप्शन का चयन करें। इसके पश्चात एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करें और खुद से संबंधित सभी जानकारी जैसे कि अपना पूरा नाम, ईमेल आईडी आदि को भरें। उसके पश्चात अपडेट प्रोफाइल ऑप्शन को क्लिक करें। भविष्य में यदि आप एटीएल पासवर्ड भूल गए तो ये ईमेल आईडी आपको पुनः अपना पासवर्ड प्राप्त करने में मददगार होगा। अब अपने डैशबोर्ड में जाकर अपनी कक्षा और सब्जेक्ट का चयन करें। इसके साथ ही आप अपने कक्षा से संबंधित संसाधनों का उपयोग करके अति उत्कृष्ट अनुभव प्राप्त कर पाएंगे। धन्यवाद।